Dear student, in this video I am going to teach you about the little plant. ये क्लास 1 का वीडियो है, English Workbook और ऑक्सफोर्ड का इंग्लिश है ये, ठीक है, और chapter 8 है। तो आज मैं इस चैप्टर को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये एक पोएम है the little plant और इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे और I hope कि आपको समझ में आएगा। और इसमें क्वेश्चन आंसर भी आपको बता दिया जाएगा, मतलब एक्सरसाइज में जो भी कुछ दिया हुआ है वो भी चीज़ आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा। तो अब चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, या फिर कोई और हैं जिनको पढ़ना है इस चैप्टर को, जिनको नहीं समझ में आया तो उनके साथ भी शेयर करें, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चैप्टर पे चलते हैं।
Have come to our topic and our topic is the little plant. So let's start this one. So as you can see, ये एक पोएम है जैसा आप देख पा रहे हो यहाँ पे, और ये किस चीज़ के बारे में है, सीड्स के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली सीड होता क्या है इसके बारे में पहले हम लोग समझ लेते हैं अच्छे से, तब जाकर हम लोग आगे कुछ पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सीड क्या होता है, आप लोग चना खाते हो, चना खाते हो ना, वो हमारा एक सीड होता है। आप चना को क्या करते हो कि अगर कभी कभी क्या करना कि वो जो नट्स है जिसको हम चना बोल रहे हैं, आप लोग घर में भी खाते होंगे, उसको आप क्या करो कि ग्राउंड में लगा दो, तो देखना कुछ दिन बाद उसमें से कुछ छोटे छोटे प्लांट्स निकल कर आएंगे, ठीक है। तो वो सीड्स हैं, ठीक है, जो हम लोग चना खाते हैं ना, वो हमारा सीड है, उसी को सीड बोलते हैं। अब इस चैप्टर में हम लोग बेसिकली उसी के बारे में पढ़ेंगे कि सीड के बारे में पढ़ेंगे, पूरा उसका लाइफ साइकिल पढ़ेंगे एक प्लांट्स का। देखो पोएम एक चीज़ है ना, पोएम क्या होता है कि किसी के द्वारा लिखा जाता है। जैसे कि आप हो, अगर आप बड़े हो गए, बड़े होने के बाद आपको ज़्यादा नॉलेज हो गया किसी चीज़ के बारे में, मतलब कि कहने का मतलब ये कि कोई भी चीज़ हम देख रहे हो तो आप अपने आप से ऑब्जर्व करके लग रहा है कि उसके बारे में हम खुद से लिख सकते हैं। तो वही चीज़ है यहाँ पे, किसी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, और किन के द्वारा लिखा गया है वो आपको यहाँ पे दिया हुआ है। क्या नाम है उनका, KL brown, ठीक है। ये इनका, ये किन्हीं का नेम है ये, जैसे आपका नेम है ना वही, तो ये यही इस पोएम को लिखे हुए हैं, ठीक है, उन्हीं के द्वारा ये लिखा गया है। अब हम चलिए पोएम को एक्सप्लेन करते हैं, इसको समझते हैं अच्छे से। फर्स्ट हमारा देखिए क्या दिया हुआ है, इसको हम लोग रीड करेंगे। After that we will understand this. In the heart of seed, hiding deep so deep, a tiny plant lay fast asleep. अब इसका मतलब क्या है, इस स्टांजा का मतलब क्या है? देखो, in the heart of seed, जैसे कि ये एक सीड है, हम अभी चना ही को ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, मतलब हमारा नट्स है, इस टाइप का रहता है, ठीक है। तो इसके हार्ट में, कैसे हमारे हार्ट है, हमारा हार्ट होता है, आपका हार्ट, जैसे कि आप ह्यूमन बींग्स हो, आप इंसान हो, आपके अंदर क्या है, हार्ट है। तो वही बोल रहा है कि सीड्स के भी हार्ट है, मतलब यहाँ पे उससे कंपैरिजन किया जा रहा है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो सीड्स है उसके अंदर, सीड्स के अंदर, ठीक है, सीड्स के अंदर हाइडिंग डीप सो डीप, मतलब कि एकदम अंदर, ठीक है। Tiny tiny plant lay fast asleep, मतलब कि एक सीड्स होता है उसके एकदम अंदर में एक छोटा सा प्लांट्स, एक छोटा सा पौधा सो रहा है, मतलब कि सो रहा है नहीं, मतलब कि जगने की कोशिश कर रहा है। वो चाह रहा है कि हम यहाँ से कब जगे, मतलब कि अंदर है सोया हुआ, ये जगने की कोशिश कर रहा है, बाहर आने की कोशिश कर रहा है, ये बताया जा रहा है, मतलब सीड्स को, ठीक है। फिर नेक्स्ट है वेक सेट the sunshine. अब यहाँ पे जैसे कि ये तो हम इसको सीड्स को लगा दिए, जैसे ग्राउंड में आप लोग सीड्स को लगाते हो ना, हम बोले ना कि ग्राउंड में सीड लगाओ, जैसे कि ये एक सीड्स था, ठीक है, इसको ग्राउंड में लगा दिया गया। और हमको पता है कि यहाँ पे क्या बोला जाए कि सीड्स के अंदर एक छोटा सा प्लांट्स है जो जगना चाहता है, ठीक है। तो अब जगना चाहता है तो कैसे जगेगा, <clears throat> उसको कौन मदद करेगा जगने में। तो यहाँ बोल रहा है कि वेक सेट the sunshine, जो सन है ना, सन का जो ये सनशाइन जो है, उसका लाइट जो है, वो बोल रहा है कि जगो, ठीक है, वो बोल रहा है कि जगो। एंड सी the light, और जग कर लाइट को देखो, सीड्स को बोल रहा है ये। Wake said the voice of the raindrops bright, और बारिश का जो बूंद है ना, बूंद भी यही चीज़ बोल रहा है, बारिश भी यही चीज़ बोल रहा है कि आप जगो और बाहर देखो, लाइट देखो कितना ब्राइट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका the little plants heard. और फिर इतना बोलने के बाद कौन कौन बोला, पहले तो देखो सन बोला, सन बोलता है कि सन का लाइट जो बोलता है कि अब देखो लाइट को देखो बाहर में, फिर वही चीज़ और बारिश की बूंद भी बोलता है उसको जगने के लिए, ठीक है। और फिर क्या करता है कि जो लिटिल प्लांट्स हैं इसके अंदर जो सो रहा था, सोया हुआ था जो प्लांट, वो सुनता है। सुनने के बाद ये अपना आँख को खोलता है, ठीक है, and open its eyes to see what the wonderful outside world might be. और जब ये आँख को खोलता है तो खोलकर देखता है कि बाहर की दुनिया कितना अच्छा है, बाहर की दुनिया कितना अच्छा है। जैसे कि अब हम इसको आपको प्रैक्टिकली समझाते हैं। एक यहाँ पे देखो ये ग्राउंड हम यहाँ पे बना रहे हैं, ठीक है, <clears throat> ये हम ग्राउंड को ड्रॉ किए, ओके। अब ग्राउंड के अंदर नीचे में हम एक सीड्स को लगा दें यहाँ पे, ठीक है। अब इसके अंदर एक प्लांट्स है और प्लांट्स को ग्रो करने के लिए क्या क्या चाहिए, उसमें आप वाटर डालोगे, ठीक है, आपके घर में भी प्लांट्स होंगे, वाटर डालते हो। फिर सन का जो लाइट है उसको भी आना चाहिए, तो ये दोनों मदद करता है जो प्लांट्स के अंदर, सीड्स के अंदर जो प्लांट्स सो रहा है, छोटा सा प्लांट्स, उसको जगने में। तो जब ये प्रॉपर वे से पड़ेगा, इस पर प्रॉपर वे से लाइट जा रहा है, सन और बारिश बारिश का बूंद भी जा रहा है, तो इससे क्या होगा कि जो ये जो सीड्स हैं वो जग जाएगा। और जगने के बाद यहाँ पे देखो कैसे जगा तो बाहर वो आ गया, यही सो रहा था इसके अंदर, और जब इस पर लाइट और ड्रॉप गया तो ये बेसिकली बाहर आ जाएगा। तो बाहर आकर वर्ल्ड को देखता है कि वर्ल्ड कितना अच्छा है, कितना वंडरफुल है, ठीक है। तो ये पोएम आपको समझ में आ गया होगा। इसमें बेसिकली सीड्स के बारे में बताया गया है कि एक सीड्स है वो कैसे मतलब कि ग्रो करता है, ठीक है ना। तो कैसे ग्रो करता है, सीड हम लोग लेंगे, सीड्स को ग्राउंड में हम लोग लगाएंगे। ग्राउंड में लगाने के बाद क्या होता है कि उसमें हम लोग पानी देंगे और लाइट भी पड़ने देंगे, तो सीड्स क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, छोटा सा प्लांट। अब ये छोटा सा प्लांट, फिर इसमें बारिश होगी, फिर लाइट लगेगा, तो धीरे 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 एक छोटा सा प्लांट्स क्या हो जाएगा, बड़ा सा ट्री बन जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ के बारे में यहाँ पे आपको समझाया गया है और ये कैसे बनता है ये भी आपको बता दिया गया। ये कौन लिखा था इस पोएम को, KL brown ना। यहाँ पे देखो वर्ड मीनिंग है, हाइडिंग मतलब क्या होता है कि समथिंग we can't see, ऐसा चीज़ जिसको हम नहीं देख सकते हैं, छुपा हुआ चीज़ को हाइडिंग बोलते हैं। वंडरफुल मतलब ब्यूटीफुल, ओके। अब यहाँ देखो बाबू, रीड the answer. अब यहाँ पे रीड एंड आंसर, रीड करना है और इसको आंसर करना है। तो ये क्वेश्चन सारे हैं, आप देखोगे इसका जो भी ये ए नंबर, बी नंबर, ठीक है ना, और सी नंबर जो भी है ये आपको बता दिया गया। खैर सी नंबर में तो आपको ये खुद से करना है और इसको ऑब्जर्व करके आप कलर भी करना है इसमें। यहाँ पे ये बता रहा है कि say what is happening in this picture, इस पिक्चर में क्या हो रहा है ये आपको बताना है, ये सही है या गलत है। तो आप देख रहे हो कि तो बिल्कुल गलत है, ट्रीज़ को हमको कट नहीं करना चाहिए। और क्यों, तो क्यों गलत है ये भी हम आपको बता दे रहे हैं, इसलिए क्योंकि जब भी हम लोग ट्रीज़ को कट करते हैं तो हमको ऑक्सीजन नहीं मिलता है, ट्रीज़ से हमको ऑक्सीजन मिलता है, ट्रीज़ को कट कर देंगे तो फिर ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा हमको, ठीक है। और आपका क्वेश्चन आंसर भी दे दिया जाएगा, ये सब का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख लीजिए, वहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। Bye, take care.